वैसे तो आप लोगों ने इस गांव को आज पूरे दिन चर्चाओं में सुना होगा। ये गांव कल के अखबारों की सुर्खियां बनेगी और आज की सोशल मीडिया पर छाया हुआ था। लेकिन किसी ने शायद ही सोचा होगा कि इस गांव के 138 घरों के लोगों की आज की रात कैसे गुजरे, क्योंकि ये बाड़मेर और जालोर जिले की सीमा पर सटा ओडवाडा गांव है और आज इस ओडवाडा गांव के 138 घरों को तबाह कर दिया। हालांकि गोचर जमीन पर इनके घर थे तो हाई कोर्ट में एक याचिका दायर की गई, उसके बाद ये आदेश था कि इस गांव के सभी घरों को ध्वस्त करवाया जाए। लेकिन क्या किसी ने ये सोचा है कि इस गांव में रहने वाले तमाम उन लोगों के जिनको मजदूरी करके दो जून की रोटी के लिए संघर्ष करना पड़ता है, आखिर जिनके घरों के चूल्हे उजाड़ दिए गए, वो आज का खाना कैसे खाएंगे? अभी शाम के करीब सात बजे हैं, कुछ मिनट पहले ही सूर्य देव यहां से ओझल हुए हैं, लेकिन अभी हम यहां पर पहुंच करके आपको इसलिए ये बताएंगे कि इस गांव के लोगों की रात कैसे गुजरेगी। यहां के विधायक ने थोड़ी देर पहले मुख्यमंत्री से मुलाकात कर ये कहा है कि अब इनके घर ध्वस्त नहीं कराएं, लेकिन क्या आज रात इनके लिए कैसी होगी ये किसी ने सोचा है? क्या ये किस, इस, किसी ने ये कल्पना भी की होगी कि जिनके घर के अंदर चूल्हे बने थे उनको तोड़ दिया तो वो खाना कैसे बनाएंगे? जिनके घरों की छतें उजाड़ दी गई तो उनके घर आज छोटे-छोटे बच्चे कैसे सोएंगे? तमाम लोग, जब हम यहाँ पर खटक की टीम पहुंची तो ये महिलाएं, ये बच्चे, ये बच्चियां एक उम्मीद की नजर के साथ यहाँ पर खड़े हैं कि भला कोई आ जाए और हमारी बात सुन ले। ये लोग कह रहे हैं कि हम लोग यहाँ पर कई सालों से निवास करते हैं, लेकिन हमारी एक भी नहीं सुनी गई और हमारे घर जेसीबी मशीनें ला करके ध्वस्त कर दिए गए। पूरी रिपोर्ट आज हम आपको बताएंगे, एक एक घर जाएंगे और तमाम चीजें आपको बताएंगे। हम कोशिश भी करेंगे कि दरअसल ये मामला था क्या, अब आगे इस मामले में क्या होगा।